किसी के वास्ते हो अपने दिल में प्यार किसी का दर्द मिल सके तो ले उधार जीना इसी का नाम है जी हाँ, अगर आप किसी का दर्द समझ कर उसकी मदद करते हैं तो जो सुकून और तसलिय आपको मिलेगी उसका कोई तोड नहीं है फेस्बुक यूजर रॉबिन मुकेश को भी ऐसा ही एहसास हो रहा होगा जब उन्होंने एक जोमैटो बॉय के दर्द को समझा और जुट गए उसकी मदद करने के लिए ये कहानी है हिदराबाद के मौहमद अकील की वैसे तो मौहमद अकील इंजिनिरिंग कर रही है लेकिन घर की आर्थिक हालत ठीक नहीं होने की वच्छा से वो जोमैटो में डिलिवरी बॉय का काम करते है और ओर्डर मिलने पर लोगों को खाना पहुँचाने का काम वो अपने इसी साइकिल से करते थे ऐसे ही एक ओर्डर ने उन्हें रॉबिन मुकेश के पास पहुचा दिया जिन्होंने मौहमद अकील का दर्द समझा और जुट गए मदद के लिए दरसल हुआ यूँ कि 14 जून की रात करीब साड़े दस बजे के आसपास हैदराबाद के किंग कोटी इलाके में रहने वाले रॉबिन मुकेश ने जूमैटो पर एक ओर्डर प्लेस किया जिसे डिलिवर करने की जिम्मेदारी जूमैटो के डिलिवरी एक्जिकिटिव मौमत अकील एहमत को में लिए करीब 20 मिनट में अकील आर्डर लेकर मुकेश की लोकेशन पर पहुँच गए जब मुकेश अपना आर्डर लेने पहुचे तो वो अकील को देखकर हैरान रहे गए क्यूकि वो खाना डिलिवर करने साइकल से पहुँचा था ओर्डर देने वाले मुकेश तुरंत ये समझ गए कि डिलिवरी के लिए अकिल ने साइकल से 9 किलोमीटर की दूरी सिर्फ 20 मिनट में तै की ये बात मुकेश के दिल को चुगई और उन्होंने डिलिवरी बॉय मुहमद अकिल की कहानी लोगों तक पहुँचाने के लिए अपने फेस्बुक पर पोस्ट किया और लिखा मुहमद अकिल ने मेरे ओर्डर को तेज स्पीड से डिलिवर किया जब निलोफर कैफे ने मेरा ओर्डर कंफर्म किया तो मुहमद अकिल महंदी पत्नम में थे और वही साइकल से चलकर किंग कोटी में मेरे पास ओर्डर डिलिवर किया मुकेश ने लोगों से अपील की और कहा अकिल इंजिनिरिंग कर रही है अगर आप मोहमत अकिल से मिलते हैं यह जुमैटो से कोई ओर्डर करते हैं तो उन्हें एक अच्छी टिप जरूरते साथी मुकेश ने ये भी बताया कि उन्होंने चाय ओर्डर की थी डिलिवरी के वक्त भी बहुत गर्ब थी God bless you अकिल Your hard work will definitely pay you off रॉबिन मुकेश ने जैसे ही जुमैटो बॉई अकिल की कहानी फेस्बुक पर शेयर की अकिल की मदद करने वालों की होड मच गई लोगों का positive reaction देकर मुकेश ने अकिल को एक बाइक खरीद कर देने का फैसला किया इसके लिए मुकेश ने अपने साथियों के साथ मिलकर फंड जुटाने के लिए 15 जून से एक अभ्यान शुरू किया और 10-12 घंटों के अंदर ही वो लगभग 70,000 रुपे जुटाने में सफल रही जब तक मुकेश ने इस अभ्यान को रोकने का फैसला किया तब तक उन्होंने 73,370 रुपे जुटा लिये थे ये रकम उनके शुरुवाती लक्षे से काफी ज्यादा थी इसलिए उन्होंने बाके रुपेश को अकिल की कॉलेज फीस के लिए देने का फैसला किया और आखिरकार मुकेश अपने सोशल मीडिया के दोस्तों के साथ मिलकर अकिल को बाइक दिलाने में सफर रहे उन्होंने फेस्बुक पर 18 जून को बाइक के साथ तस्वीरे पोस्ट करते हुए लिखा हेलो दोस्तों जैसा कि हमने वादा किया था हमने अकिल को हेलमेट, रेंकोट, मास्क, पैकेट और सेनिटाइजर के साथ टीविएस, एकसिल, बाइक की चाबी सौप भी है इस बाइक की कीमत लगभग 65,000 रुपे है मुहमद अकिल की मदद करने के बाद मुकेश ने कहा बाइक मिलने के बाद अब वो अपनी ड्यूटी और बहतरीन तरीके से कर पाएंगे 21 साल के मुहमद अकिल एहमत के बारे में आपको बता दे उनकी आर्थिक हालत छीक नहीं है इसी वजह से वो पिछले एक साल से जोमेटो के साथ काम कर रही है बाइक नहीं होने की बज़ह से साइकल से ही ओर्डर डिलिवर करते थी जिसके लिए उन्हें काफी मेहनत करनी पड़ती थी लेकिन अब गिफ्ट में बाइक मिल गई है तो बाइक से ही घूम घूम कर डिलिवरी कर रही है बहर हाल इस मामले में आपका क्या कहना है अपनी राए हमें कमेंट कर जरूर बताएं झाल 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 झाल